जीना कैसे जीना ना सीखा जीना तेरे बिना हमदम।
हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel मिस्टर फिल्मी पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे Varun Dhawan की पहली ऐसी फिल्म जो कॉमेडी और रोमांस बेस्ड फिल्म नहीं थी और nawazuddin siddiqui की बेहतरीन फिल्म परफेक्ट डायलॉग डिलीवरी से भरपूर फिल्म Badlapur के Box-office Performance और इस फिल्म से जुड़ी बहुत सारी Unknown Facts के बारे में। तो Badlapur फिल्म को 20 फरवरी 2015 को 1700 स्क्रीन के साथ रिलीज़ किया गया था। यह एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। इस फिल्म को IMDb पे 7.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है। इस फिल्म का रनिंग टाइम 135 मिनट का है। इस फिल्म को मोड डॉग फिल्म्स के बैनर तले बनाया गया था।
मिला सबको मिला? मर्डर उसने किया, पैसा वो लेके भागा, मेरे को काय को मारते हो साहब? मेरे को दो दिन का टाइम दो, मैं आपके सामने लाके खड़ा करेगा उसको।
हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के Box-office Performance के बारे में। तो इस फिल्म का Budget 29 करोड़ रखा गया था और इस फिल्म में पूरे वर्ल्ड वाइड में इक्यासी करोड़ की शानदार कमाई की थी। तो यह फिल्म अपने फर्स्ट डे पे 7 करोड़ की कमाई की थी, तो अपने फर्स्ट वीकेंड पे 23 करोड़ की कमाई की थी। तो यह फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन अड़सठ करोड़ का था। कमाई के मामले में 2015 के बॉक्स ऑफिस पे यह फिल्म 20वें नंबर पे थी और 2015 के बॉक्स ऑफिस पे यह फिल्म हिट साबित हुई थी। 2015 के बॉक्स ऑफिस पे कलेक्शन के मामले में पहले नंबर पे थी फिल्म बजरंगी भाईजान, दूसरे पे थी प्रेम रतन धन पायो, तीसरे पे थी फिल्म बाजीराव मस्तानी, चौथे पे थी फिल्म तनु वेड्स मनु और पाँचवें पे थी फिल्म शाहरुख खान की दिलवाले।
We are going to have a baby. No, no, no. We are going to have a baby. I'm going to have a baby, guys. I've done it.
इस फिल्म को Sriram Raghwan ने डायरेक्ट किए थे। फिल्म Badlapur बनाने से पहले वे 2007 में जॉनी गद्दार और 2012 में एजेंट विनोद जैसी फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके थे। Badlapur बनाने के बाद वे 2018 में अंधाधुन जैसी फिल्मों को भी डायरेक्ट किए हैं। Badlapur फिल्म को बॉलीवुड के जाने माने प्रोड्यूसर Dinesh Vijaan और सुनील लुल्ला ने प्रोड्यूस किए थे। फिल्म लेखन का काम Sriram Raghwan, अजीत विश्वास और पूजा लड्ढा श्रुति ने किए थे। बात कर लेते हैं इस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में। तो इस फिल्म में हमें नजर आए थे Varun Dhawan, nawazuddin Siddiqui, huma qureshi, यामी गौतम, दिव्या दत्ता, विनय पाठक, राधिका आप्टे, अश्विनी केलसेकर, मुरली शर्मा, प्रतिमा काजमी, जाकिर हुसैन और कुमुद मिश्रा। अब हम जान लेते हैं इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम के बारे में। तो फिल्म में 23 मिनट के टोटल लेंथ के रेमिक्स सॉन्ग मिला के 6 गाने इस फिल्म में रखे गए थे। ये सॉन्ग थे जीना जीना, जी करदा और जुदाई। फिल्म के सॉन्ग वो टाइम बहुत पॉपुलर हुआ था। फिल्म के दो सॉन्ग जीना जीना और जी करदा उस टाइम सुपरहिट साबित हुआ था और ये सॉन्ग लोगों के द्वारा बहुत पसंद किया गया था। इन सभी गानों में अपना म्यूज़िक दिए थे सचिन जिगर ने और फिल्म के गानों को प्रिया सरैया और Dinesh Vijaan ने लिखा था।
मिला ज़मीं को मेरी आधे आधे पूरे हैं हम।
हम बात कर लेते हैं इस फिल्म से जुड़ी बहुत सारी Unknown Facts के बारे में। तो फैक्ट नंबर वन, Varun Dhawan की यह पहली डार्क एक्शन फिल्म थी। Fact number two, film Badlapur inspire थी Italian noir novel Death Dark Abyss से। फैक्ट नंबर थ्री, फिल्म के डायरेक्टर श्री राम राघवन फिल्म के प्रोड्यूसर दिनेश विजान को स्क्रिप्ट सुना रहे थे, तभी Varun Dhawan ने फ़ोन किया। दिनेश विजान ने Varun Dhawan को अपने घर बुलाया। फिर श्री राम राघवन ने स्क्रिप्ट को Varun Dhawan को सुनाया। Varun Dhawan को स्क्रिप्ट तुरंत पसंद आ गई और वो फिल्म करने को राज़ी हो गए। फैक्ट नंबर फोर, फिल्म के पहले सीन में जब यामी गौतम रोड क्रॉस करके गाड़ी में बैठती हैं, ये सीन को मारुति वैन में रखे छिपे हुए कैमरे से शूट किया गया था। ये सीन शूट करने के समय सड़क को बंद भी नहीं किया गया था और सड़क पर कुछ जूनियर कलाकारों को रखा गया था। आम पब्लिक को पता नहीं चला कि इधर फिल्म की शूटिंग चल रही है। फैक्ट नंबर फाइव, फिल्म को रियल लुक देने के लिए फिल्म में जो जेल का सीन दिखाया गया है वो रियल में नासिक का सेंट्रल जेल है। फैक्ट नंबर सिक्स, यह Varun Dhawan की पहली फिल्म थी जो रोमांटिक कॉमेडी फिल्म नहीं थी। फैक्ट नंबर सेवन, फिल्म में nawazuddin Siddiqui का कुछ डायलॉग उनके खुद के थे। उन्होंने फिल्म के सीन के अनुसार फिल्म के डायलॉग में सुधार भी किया था। फैक्ट नंबर एट, nawazuddin Siddiqui और huma qureshi के साथ ये उनकी तीसरी फिल्म थी। इससे पहले वे गैंग्स ऑफ वासेपुर 2013 में और शॉर्ट्स 2013 में ही काम कर चुके थे। फैक्ट नंबर नाइन, फिल्म की शुरुआत में फिल्म में बैंक रॉबरी का सीन दिखाया गया है। उस सीन में लगान फिल्म के पोस्टर भी दिखाया गया है। लगान फिल्म 15 जून 2001 को रिलीज़ हुई थी और बैंक रॉबरी भी उसी टाइम के आसपास ही हुई थी। फैक्ट नंबर टेन, Varun Dhawan ने अपने फिल्म के कैरेक्टर की तैयारी के लिए ब्रेकिंग बैड, डेक्स्टर और फार्गो जैसी अमेरिकी टीवी शो देखा करते थे। फैक्ट नंबर इलेवन, फिल्म के डायरेक्टर श्री राम राघवन ने Varun Dhawan को हॉलीवुड फिल्मों की तरह डार्क टोन वाली फिल्म देखने के लिए कहा ताकि वे उन्हें अपने कैरेक्टर के लिए तैयार किया जा सके। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, फिल्म में nawazuddin Siddiqui और Varun Dhawan दोनों की फिल्म में एक बेजोड़ भूमिका थी, लेकिन फिल्म क्रिटिक्स ने nawazuddin Siddiqui को ज़्यादा क्रेडिट दिया। फैक्ट नंबर थर्टीन, फिल्म के सीन में बैंक रॉबरी दिखाया गया है। फिल्म का लुक रियल दिखाने के लिए यह सीन ओरिजिनल में केनरा बैंक की शाखा में शूट किया गया था। नंबर फोर्टीन, फिल्म में वायलेंस और न्यूडिटी के कारण फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया गया था। बाद में फिल्म में कुछ कट के बाद इस फिल्म को यू ए सर्टिफिकेट दिया गया। फैक्ट नंबर फिफ्टीन, फिल्म के एक सीन में nawazuddin Siddiqui थिएटर में फिल्म देखने जाते हैं। वो टाइम उस फिल्म में कमर हिलेला सॉन्ग चल रहा था। ये गाना फिल्म निरहुआ मेल फिल्म से लिया गया था।
फैक्ट नंबर 16, Varun Dhawan का दाढ़ी वाला लुक 2014 डब्ल्यू डब्ल्यू ई के सुपरस्टार बटिस्टा के दाढ़ी वाले लुक से इंस्पायर था। फैक्ट नंबर 17, थाने ज़िले में मुंबई से बाहर इलाकों में एक फेमस रियल सिटी है जिसका नाम बदलापुर है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको बदलापुर फिल्म कैसी लगी थी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही किसी भी फिल्म के Box-office Performance और अनसुनी बातों को जानना हो तो उस फिल्म का नाम हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, उस पर हम ज़रूर वीडियो बनाएंगे। तब तक धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।